तो कैसे हैं आप लोग? वहाँ तेज हो रहा है, वहाँ तेज हो रहा है, साल तो आज की वीडियो शुरू करने से पहले, मैं अपने पिछले दो वीडियो के फीचर कमेंटर्स का नाम लेना चाहता हूं, क्योंकि पिछली वीडियो में मैं भूल गया था Thank you so much, इतने प्यारे प्यारे कमेंट्स करने के लिए आप लोग इसी तरह कमेंट्स करते रहो, और मैं आपका नाम लेता रहूँगा तो आज की वीडियो में, हम किसी application के बारे में बात नहीं करेंगे अगर क्यों इन्वेस्ट करें चल और सबसे बड़ी बात तो यह है कि यह दोनों फोन्स बहुत ही ज्यादा सिमिलर है जैसे मैं चिंक क्यों ही मिंकी है तो वीडियो को एंट तक देखना क्योंकि इतना घ्यान पाकर आपको याद आजाएगी आपकी नानी नाम है मेरा ख्यानी फ्राणी तो आप मैंसे बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जो भी फोन लेने का सोच रहे होंगे है ना येस पर क्या आपका इन दोनों फोन में से किसी पे भी इन्वेस्ट करना सही रहेगा तो सबसे पहले हम जिस फोन के बारे में बात करने वाले हैं उसका नाम है Poco X3 Pro भाई Poco ब्रैंड के ओनर से मैं बस एक ही सवाल पुछने चाहता हूँ यार नाम तो तुम रख देते हो Pro, Ultra, Max लेकिन फीचर्स जो तुमारे फोन के है ना वो पुराने फोन में से भी घाटिया रहते हैं का पहासीर बना दिया हो क्योंकि जब आप इस सो कॉल्ड प्रो फोन से इसके छोटे भाई यानि की Poco X3 को कॉंपेर करोगे तो आपको सिर्फ और सिर्फ वहाँ पे प्रोसेसर ही अच्छा मिलेगा लेकिन एक सेकंड और मुझे तो ये समझ में नहीं आ रहा है कि स्नाप ड्रेगन 860 में 4K 60fps तक रिकॉर्ड करने का उप्शन नहीं दिया जबकि ये स्नाप ड्रेगन 845 का Poco F1 इसमें तो दो साल पहले सही है अब बात करूं इस फोन की प्राइस की तो येरोपियान मार्केट में इस फोन की प्राइस है 250 यूरोस यानि की 21,500 इंडियन रुपीज और वहीं अभी Poco F1 की प्राइस भाई मैं ऐसा नहीं बोल रहा हूं कि ये प्रो फोन खराब है लेकिन आप ही सोचो अगर किसी ने पिछले साल Poco X3 परचेस किया होगा और अभी कोई बंदा Poco X3 Pro परचेस कर रहा है तो वो उसको क्या कर चिड़ाएगा भाई मेरे फोन में Snapdragon 860 है कैमरा कितने Megapixel का है अब अगर इस से ज़ादा मैंने इस फोन के बारे में बोला ना तो Poco ने तो मेरी धुलाई कर देनी है अब हम बात करेंगे Poco F2 ना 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 Poco F3 के बारे में तो आपको अगर याद होगा कि 2018 में Poco F1 लॉंच हुआ था और उस ताइम पे इस फोन ने मार्केट में ऐसा हंगामा मचा दिया था मतलब 21,000 में Snapdragon 845 मिलना मतलब बहुत बड़ी बात थी और इस फोन को तो आईफोन X के साथ भी compare किया यह तो Poco F1 के आने के बाद हम लोग ने बहुत दिन तक Poco F2 का वेट किया लेकिन हमें पता चला कि Poco F2 का तो इन्होंने गला ही गोड दिया और डिरेक्टली लॉंच कर दिया Poco F3 अब देखा जाए तो फोन तो यह भी बहुत अच्छा है मतलब snap dragon 870 मिला है तो 4K 60fps रिकॉर्ड करने का option तो इसमें पक्का कोई बात नहीं यार 4K 60fps रिकॉर्ड नहीं कर सकता है तो क्या हुआ पिछली बार आपको Poco F1 में IPS LCD का display मिला था मतलब बहुत ही घटिया display था लेकिन इस फोन में तो आपको MOL display मिलता है वो भी 120Hz refresh rate के साथ मतलब इसमें तो आपको in display fingerprint scanner अब अगर मैंने Poco के बारे में और कुछ बोला ना लास्ट में में बस इतना ही कहना चाहता हूँ कि यार फोन दोनों ठीक ठाकी है फोन में कोई problem नहीं है लेकिन मेरा वीडियो बनाने का मकसद यह था कि अगर आपके पास पहले सही Poco X3 है या फिर कोई भी flagship phone है तो आपको इन दोनों phones में पैसे invest करने की जरूरत ही नहीं है क्योंकि आपको कोई बड़ा अपगरेट देखने को नहीं मिला है जो इसमें है और आपके phone में नहीं है तो अपने पैसे को save करो और अगर किसी के पास बहुत ज़्यादा पैसे है बाकी मैं पिछले दो वीडियो से notice कर रहा हूँ वीडियो तो आप पूरी देख लेते हो लेकिन चैनल को subscribe नहीं करते हैं तो जिन लोगों ने subscribe नहीं किया है उन लोगों में बताना चाहता हूँ कि subscribe बटन कुछ ऐसा दिखता है चलो भाई आज का तो हो गया अब अगली वीडियो के तैयारी करते हैं तब तक के लिए अच्छला वीस्ता